हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि आपको एलआईसी के प्लान Dhan Rekha plan नंबर 863 में एनुअल कितनी रिटर्न मिल जाती है। ये जो मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूं उसकी मदद से आप किसी भी एलआईसी प्लान में कितनी रिटर्न आपको मिलेगी वो कैलकुलेट खुद से कर पाएंगे। और साथ ही इस वीडियो में हम ये भी कंपेयर करेंगे कि एलआईसी के प्लान धन रेखा में और एलआईसी के प्लान Jeevan Labh में कितनी रिटर्न मिलती हैं। इन दोनों का कंपैरिजन रिटर्न के बेसिस पे भी हम करने वाले हैं। उससे पहले यहाँ पर मैं आपको एक Disclaimer देना चाहूँगा कि एलआईसी के जो भी एंडोमेंट प्लान होते हैं उसमें इंश्योरेंस के साथ साथ सेविंग्स का भी आपको बेनिफिट मिलता है। इन इंश्योरेंस प्लान को सिर्फ और सिर्फ एज ए इन्वेस्टमेंट कंसीडर करना बिल्कुल भी सही नहीं है, लेकिन इस वीडियो में हम इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे जानेंगे कि इस इंश्योरेंस प्लान में आपको कितनी एनुअल रिटर्न मिलती है। यहाँ पर मेरी कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा insurance plan as a insurance और इन्वेस्टमेंट प्लान की तरह लेते हैं। तो किसी भी इंश्योरेंस प्लान की रिटर्न कैलकुलेट करने के लिए आपको सबसे पहले एक्सेल शीट ओपन कर लेनी है। ये आप अपने कंप्यूटर में भी ओपन कर सकते हैं या फिर आप अपने मोबाइल में भी शीट्स एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर धन रेखा प्लान की डिटेल्स लिख ली है, जिसमें हम मान के चलते हैं कि कोई 30 साल का व्यक्ति इस इंश्योरेंस प्लान को लेता है और यहाँ पर 30 साल के पॉलिसी टर्म वो लेते हैं और उसमें हम मान के चलते हैं कि आप 10 लाख रुपए का सम एश्योर्ड लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर अगर हम प्रीमियम की कैलकुलेशन करते हैं तो पहले साल आपको छिहत्तर हज़ार छः सौ तिरतालीस रुपये का प्रीमियम इसमें पे करना होगा। उसके बाद यहाँ पर जो बाकी के बचे 14 साल हैं उनमें आपको चौहत्तर हज़ार नौ सौ बानवे रुपये के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। ये जो प्रीमियम है वो जीएसटी इंक्लूड करके है। तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि 1 जनवरी 2022 से आप अपनी पॉलिसी को शुरू करते हैं और पहला प्रीमियम आप एनुअली पे कर देते हैं। उसके बाद अगले साल आपको प्रीमियम पे करना होगा जो कि 2023 में होगा, जो कि चौहत्तर हज़ार नौ सौ बानवे रुपये की होने वाली है। तो हम जो भी यहाँ पर प्रीमियम पे करेंगे उसको हमें नेगेटिव में लिख देना है। तो यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से हमें 15 साल पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। तो यहाँ पर हमने 15 साल तक इसके अमाउंट को लिख लिया है। उसके बाद जैसे ही हमारे 15 साल पूरे हो जाएंगे तो 15 साल पूरे होने के बाद हमें यहाँ पर मनी बैक मिलता है, तो वो अमाउंट एक लाख पचास हज़ार रुपये का हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो मनी बैक का अमाउंट है वो आपको 15वें साल के लास्ट में मिलेगा। तो यहाँ पर इस अमाउंट को मैंने 16वें साल के शुरुआत में ही लिख दिया है, या आप इसे यहाँ पर 31 दिसंबर 2036 भी लिख सकते थे। तो हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग हमें इसमें 3 बार मनी बैक मिलता है, जो कि 15वें साल के एंड में मिलेगा तो वो होगा एक लाख पचास हज़ार रुपये। उसके बाद 20वें साल के एंड में मिलेगा एक लाख पचास हज़ार और यहाँ पर 25वें साल के एंड में मिलेगा एक लाख पचास हज़ार रुपये। ठीक इसी तरीके से मैंने यहाँ पर 21वें साल के शुरुआत में एक लाख पचास हज़ार रुपये लिख दिया है और छब्बीसवें साल की शुरुआत में हमें एक लाख पचास हज़ार रुपये का अमाउंट मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर जब पॉलिसी की मैच्योरिटी हो जाती है तो उस समय यहाँ पर तेईस लाख रुपए का अमाउंट हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग मिलता है, जिसमें आपका दस लाख रुपए का सम एश्योर्ड होता है और तेरह लाख रुपए का गारंटीड एडिशन होता है। अगर आपने अभी तक धन रेखा प्लान की वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको धन रेखा प्लान की वीडियो मिल जाएगी। वो देखने के बाद ही आप इस वीडियो को समझ पाएँगे। जब तक आपको इन दोनों ही इंश्योरेंस प्लान के बारे में नहीं पता है तब तक आप इस वीडियो को डिटेल में नहीं समझ पाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी हमें ये मनी बैक मिलेगा और मैच्योरिटी का अमाउंट मिलेगा ये हमने प्लस में लिखा है और जो भी हम पेमेंट करेंगे उसे हमने माइनस में लिख दिया है। तो ये अमाउंट लिखने के बाद जहाँ पर भी आपको प्रीमियम पेमेंट नहीं करनी है उस पर आप जीरो भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी है कि इन डेट्स को आपको ध्यान देना है कि ये जो सॉफ्टवेयर है वो इसको एज अ डेट ही कंसीडर करें। कई बार ये एज अ नंबर कंसीडर हो जाते हैं और उसके बाद आप सही से कैलकुलेशन नहीं कर पाएंगे। तो जब यहाँ पर आप सारी डिटेल्स मेंशन कर देते हैं तो उसके बाद यहाँ पर आपको एक फॉर्मूला अप्लाई करना होगा जिसकी मदद से आप यहाँ पर रिटर्न कैलकुलेट कर पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको इक्वल टू टाइप करना है और यहाँ पर लिखना है एक्स IRR. ये लिखने के बाद यहाँ पर आपको ब्रैकेट ओपन करना है और जो भी आपकी पेमेंट्स हैं और जो भी आपकी रिसिप्ट्स हैं इन सभी वैल्यू को सेलेक्ट कर लेना है। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर कोमा लगाना है और जो भी आपकी डेट्स हैं वो सभी डेट्स यहाँ से सेलेक्ट कर देनी है। ये करने के बाद आपको ब्रैकेट को क्लोज करना है और यहाँ पर एंटर को प्रेस करना है। जैसे ही आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप परसेंटेज में देख सकते हैं जो भी आपका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न है। इसका मतलब ये है कि जो भी आपका पैसा है वो हर साल 4.26% से ग्रो होगा। ठीक इसी तरह से आप किसी भी इन्वेस्टमेंट प्लान की इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न को कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर उसके बाद अगर आप किसी अमाउंट में चेंजेस करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पर आप मैच्योरिटी पर चाहते हैं कि आपको 30 लाख रुपए मिलेंगे तो यहाँ पर आपको 30 लाख रुपए का अमाउंट टाइप कर देना है। ये जैसे ही आप टाइप करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं उसके अकॉर्डिंग ही आपका यहाँ पर internal rate of return calculate हो जाएगा। तो अभी के लिए हम उसे उतना ही अमाउंट कर देते हैं। आइए अब जानते हैं कि एलआईसी के Jeevan Labh प्लान में आपको कितने रिटर्न देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं कोई व्यक्ति है 30 साल की, वो इस इंश्योरेंस प्लान को लेना चाहते हैं और उनकी जो पॉलिसी टर्म है वो 25 साल के लिए लेना चाहते हैं। अगर वो 25 साल की पॉलिसी टर्म लेते हैं तो उन्हें 16 साल प्रीमियम का पे करना होगा और सम एश्योर्ड यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि 10 लाख रुपए का वो लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो भी हम प्रीमियम पेमेंट करेंगे उसको माइनस में लिख दिया है। पहले 16 साल हमें इसमें पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी क्योंकि जो हमारी प्रीमियम पेइंग टर्म है वो 16 साल की है तो यहाँ पर ये अमाउंट आपको माइनस में लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर जब पॉलिसी की मैच्योरिटी होगी 25 साल के एंड में, तो यहाँ पर आपको लगभग लगभग छब्बीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये का अमाउंट मिलता है। तो ये अमाउंट गारंटीड नहीं है। यहाँ पर ये जो अमाउंट है वो 25 साल के एंड में मिलेगा, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर 26 साल के शुरुआत में ही इस अमाउंट को लिख दिया है। अगर आप 25 साल के एंड में लिखना चाहें तो यहाँ पर डेट मेंशन करके वो भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी छब्बीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये मैच्योरिटी अमाउंट है, यहाँ पर ये कैलकुलेशन मैंने ऑल इन वन कैलकुलेटर के बेसिस पे ली है, जिसमें आपका दस लाख रुपए के सम इंश्योर्ड है, ग्यारह लाख पिचहत्तर हज़ार रुपये का आपका बोनस है और चार लाख पचास हज़ार रुपये का फाइनल एडिशनल बोनस है। ये टोटल आपका छब्बीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये का अमाउंट हो जाता है। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर एलआईसी के प्लान धन रक्षा की, तो उसमें ये अमाउंट गारंटीड था, तो हमने यहाँ पर तेईस लाख रुपए का अमाउंट लिख दिया था। ये जो अमाउंट है मैच्योरिटी का, ये यहाँ पर आपका कम भी हो सकता है और ये अमाउंट ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि ये पास्ट के बोनस के बेसिस पे ही कैलकुलेट किया गया है। तो अभी के लिए हम पास्ट के बेसिस पे ही कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर छब्बीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये का अमाउंट हम एंटर कर देते हैं। ये अमाउंट पॉजिटिव में इसीलिए लिखा है क्योंकि ये अमाउंट हमें रिसीव होना होगा। उसके बाद यहाँ पर इस प्लान की अगर हम एक्स I R calculate करते हैं तो इक्वल टू लगा के हमें एक्स I R लिखना है। उसके बाद हमारी जो भी वैल्यूज़ है उसको हमें सेलेक्ट करना होगा और कोमा लगा के उसके बाद हमें डेट्स को सेलेक्ट कर लेना है। ये करने के बाद आपको ब्रैकेट को क्लोज करना है और एंटर प्रेस कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पर इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न देखने को मिल जाएगा, जो कि 7.31% है। इसमें मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि मैच्योरिटी का अमाउंट Jeevan Labh पे गारंटीड नहीं होता है। ये पिछले सालों के बोनस रेट के हिसाब से ही अमाउंट कैलकुलेट किया गया है। अगर आपका फ्यूचर में बोनस रेट इंक्रीज होता है तो आपकी रिटर्न भी इंक्रीज हो जाएगी। अगर बोनस रेट डिक्रीज होता है तो ये परसेंटेज भी आपकी डिक्रीज हो जाएगी। अब यहाँ पे काफ़ी लोग कहते हैं कि धन रेखा में जो भी उनको मनी बैक मिलेगा वो उस अमाउंट को कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर देंगे। तो आइए उसमें भी जानते हैं कि अगर आप इसको इन्वेस्ट कर देते हैं तो भी आपको कितनी रिटर्न मिल जाएगी। तो अभी के लिए ये जो परसेंटेज हमने कैलकुलेट की थी उसमें ये माना गया है कि ये जो अमाउंट है वो भी हमारा एनुअली 4.26% से ग्रो होगा। लेकिन आइए हम फिर भी मान लेते हैं कि जो भी आपको ये मनी बैक मिलेगा उसको आप कहीं इन्वेस्ट कर देते हैं और उसमें 8% आपको एनुअल रिटर्न मिलती है। तो यहाँ पर आपको सोलहवें साल के शुरुआत में ही अमाउंट मिल जाएगा। तो 15 साल तक आप इस पैसे को इन्वेस्ट करेंगे। तो 15 साल यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया है। ठीक इसी तरह से इस मनी बैक को आप 10 साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे और तीसरे मनी बैक को आप 5 साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे ताकि 30 साल पूरे होने के बाद आपको ये पैसा एक साथ मिल जाए। तो अगर हम एक लाख पचास हज़ार रुपये का अमाउंट देखते हैं 15 साल बाद तो ये अमाउंट हो जाएगा। उसके बाद दूसरे मनी बैक का मैच्योरिटी अमाउंट ये होगा और तीसरे मनी बैक का ये मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। ये टोटल अमाउंट आपका मनी बैक का इंटरेस्ट के साथ 10 लाख रुपए के करीब हो जाता है। तो ये जो अमाउंट है इसको अगर हम अपने मैच्योरिटी के अमाउंट में भी ऐड कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर भी जो हमारा इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न आएगा वो 5.64% का आएगा। हालांकि ये कैलकुलेशन सही नहीं है, फिर भी मैंने आपकी तसल्ली के लिए इस कैलकुलेशन को बताया है। तो उम्मीद करता हूँ इस तरीके से आप किसी भी एलआईसी के प्लान की या किसी भी इन्वेस्टमेंट प्लान की इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न को कैलकुलेट कर सकते हैं, जिस रेट से आपका पैसा एनुअली ग्रो होता है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो वो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। इस एक्सेल फाइल का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप इस एक्सेल फाइल को डाउनलोड करके इसमें चेंजेस कर पाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस मैं आप सभी के लिए लाता रहता हूं। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।